हेलो दोस्तों, SUBJECT Board में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं class 7 half yearly examination और Session 24-25, जो इस साल आपका Science का जो एग्जाम होने वाला है Half yearly में, तो इस रिगार्डिंग हम आपके लिए एक बेस्ट samplepaper लेकर आए हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है दोस्तों। तो दोस्तों मैं इस samplepaper को सोल्व करना शुरू करूं इससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आपको इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की अप टू डेट जानकारी मिलती रहेगी। तो दोस्तों मैं इस पेपर को सोल्व करना शुरू करता हूँ और ये आपके half yearly exam point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है इसमें, एंड तक जरूर बनी रहिएगा, ठीक है। इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। पहला क्वेश्चन है which part of the plant makes food, roots, stem, flower, leaves. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो लीव्स है। फिर नेक्स्ट है what type of teeth are used for grinding food, तो canines, molar, incisor and premolars. तो इसका आंसर है दोस्तों मोलर्स। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है मोलर टीथ होते हैं ना बैक के, वो ग्राइंड करते हैं फूड को, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका सिल्क is obtained from, तो सिल्क किससे होता है, सिल्क वॉर्म से, ये तो बिल्कुल आसान है। What is the normal human body temperature, 37 degree Celsius, ये तो आपको पता ही होगा। फिर नेक्स्ट है what which of the following is a weak acid, तो वीक एसिड कौन सा होता है दोस्तों, सिट्रिक एसिड। कौन सा होता है, सिट्रिक एसिड, ठीक है। अब देख लेते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, देखो ये रहा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is an example of physical change. तो फिजिकल चेंज क्या होता है, जिसमें रिवर्सिबल हो, मतलब जब मान लो पानी से बर्फ़ बनाया तो बर्फ़ से पानी बन सकता है, ठीक है। अगर मैंने दूध से दही बनाया तो दही से दूध थोड़ी बन सकता है, ये केमिकल प्रोसेस है। तो इसमें क्या क्या फिजिकल चेंज देखना है, मेल्टिंग ऑफ आइस, सीधा सीधा सी आ जाएगा। फिर नेक्स्ट है the average weather condition of a place over a long period is called. इसको कहते हैं जब लंबे समय के लिए वेदर कंडीशन होती है ना एवरेज, तो उसको हम क्या कहते हैं, उसका उस वहाँ का क्लाइमेट, क्या कहते हैं, क्लाइमेट, ठीक है। फिर नेक्स्ट है cyclones are associated with, cyclone किससे एसोसिएट होते हैं दोस्तों, साइक्लोन होते हैं लो प्रेशर से, ठीक है। लो प्रेशर होता है वहीं पे साइक्लोन ज़्यादा आते हैं। Cyclones from in area of low atmospheric pressure, okay. फिर next which of the following is a base, इनमें से बेस कौन सा है, लेमन, विनेगर, बेकिंग सोडा क्या है इसमें बेस होता है, ओके। फिर next what is the name of the process where animal like cow and buffalo swallows food and then bring it back to their mouth for chewing, इसको हम कहते हैं दोस्तों ये रिमिनेशन, ठीक है। रिमिनेशन वाले कैटेगरी में आते हैं सारे जितने भी ये मिल्क प्रोड्यूसिंग वाले एनिमल होते हैं ना वो सारे, ठीक है। तो ये हो गया। फिर नेक्स्ट देखते हैं शॉर्ट आंसर टाइप। आ, आपका पहला क्वेश्चन है explain the process of photosynthesis and name the material required of it. तो इनका आंसर मैं आपको दिखा दूंगा। वैसे इसके लिए क्या क्या ज़रूरत है, एक तो सनलाइट की ज़रूरत है, ठीक है, एक इसमें क्लोरोफिल की ज़रूरत है, और एक इसमें ज़रूरत है आपके वाटर की और एक सी ओ टू की। ये चार चीज़ें होती है ना, तब आपका क्या बनता है, आपका फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होता है, ठीक है। वोट आर विली, विली आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में होती है दोस्तों, है ना, और वो क्या फंक्शन करती है, एब्जॉर्ब द फूड, ठीक है। जो भी खाना आपका आ, मतलब जब वो हो जाता है ना मोलिकुलर लेवल, तो वहाँ पे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होती है, जिससे ये है ना मतलब डाइजेस्टेड फूड को एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है। तो ये अभी दिखा दूंगा मैं। Differentiate between acid and base, acid आपके क्या होते हैं, आपके सोर होते हैं, बेस क्या होते हैं, बिटर होते हैं नेचर के। एसिड रेड लिटमस पेपर को क्या कर देता है, ये भी है ना, ब्लू लिटमस पेपर को रेड कर देता है और ये उल्टा कर देता है, मतलब ये ब्लू को रेड में करता है, रेड को ब्लू में कर देता है। तो इस तरह से आप देख लेंगे। How can you differentiate between physical and chemical change, अभी इसके देख लेंगे। फिजिकल चेंज में तो वापस से रिवर्स बैक हो सकता है, लेकिन इसमें नहीं हो सकता, ठीक है। व्हाट इज सी ब्रिज, और इस तरह से क्वेश्चन देख लो आप। मैं अभी आपको आंसर दिखा देता हूँ इनके, जो सेक्शन बी है ना, इसके क्वेश्चन आंसर मैं आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि इसके बाद सेक्शन सी शुरू होगा, तो सेक्शन बी के आंसर मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सेक्शन बी आप आ जाइए, देखो सेक्शन बी के आंसर ये रहे दोस्तों। देखो explain the process of photosynthesis and name the material required of it, तो इसका आंसर ये रहे, यहाँ से आप नोट डाउन कर सकते हो। फिर नेक्स्ट what are villi, इसका आंसर ये रहा, आप देख सकते हो। फिर differentiate between acid and base with two examples of each, इसका यहाँ पे दे रखा है, यहाँ से देख सकते हो। फिर नेक्स्ट है how can you differentiate between physical and chemical change, ये देख सकते हो। ओके, बिल्कुल आसान भाषा में दे रखा है, ठीक है। फिर what is sea bridge, sea bridge और लैंड ब्रिज भी होता है, ध्यान रखना। लैंड ब्रिज का आप बताना क्या होता है, वो कमेंट में बताना मेरे को क्या होता है लैंड ब्रिज, ठीक है। कई बार सी ब्रिज और लैंड ब्रिज से रिलेटेड क्वेश्चन तो आते ही आता है, इस बार मैंने सी ब्रिज का पूछ लिया, लेकिन आप लैंड ब्रिज का भी पता करना कि क्या होता है, ठीक है। फिर इसका आंसर यहाँ से आ सकता है, ठीक है। इसका उल्टा ही होता है लैंड ब्रिज, इतना हिंट दे दी मैंने आपको, अब आप बताना, ठीक है। अच्छा, फिर इसके बाद जो सिक्सटीन्थ, सेवनटीन, एटीन्थ और ये जो क्वेश्चन आए थे आपके ट्वेंटी टू तक, ठीक है, ये वाले इनके सभी के आंसर आप देख सकते हो, ठीक है। शेयरिंग क्या होता है, explain how wool is obtained from sheep, scouring, sorting, ठीक है, स्पिनिंग, ये सारे देख सकते हो, ये सारे आंसर, ठीक है, यहाँ से आप नोट कर सकते हो। अब बात, अब हम आ जाते हैं सेक्शन सी पर। तो सेक्शन सी वाला जो है ना, सेक्शन सी देखो लॉन्ग टाइप के आंसर लिखने हैं इसमें। तो इसमें क्वेश्चन है describe the process of digestion in ruminants, फिर explain the water cycle, how can indicator be used, identify acid base, फिर ये वाला, ये वाला, ये वाला। तो इनके आंसर अभी देख लेते हैं दोस्तों, ये आप देख रहे हो ना, इन क्वेश्चनों के आंसर मैं आपको दिखा देता हूँ। चार मार्क्स के एक क्वेश्चन चार मार्क्स का रहने वाला है इसमें, ठीक है। तो इसका सी वाला सेक्शन है ना, तो देखो इधर आ जाओ, ठीक है। अब देखो सबसे पहला जो क्वेश्चन था उसका आंसर ये रहा, यहाँ से आप लिख सकते हो, चार नंबर के हिसाब से इतना तो लिखना ही पड़ेगा दोस्तों, है ना। फिर ट्वेंटी वाला क्वेश्चन का आंसर ये रहा, इवापोरेशन, फिर कंडेंसेशन, प्रेसिपिटेशन, कलेक्शन। फिर नेक्स्ट है आपका इंडिकेटर्स कैसे होते हैं, वो आप यहाँ से लिख सकते हो, लिटमस पेपर और टर्मरिक। फिर हाउ डू साइक्लोन फॉर्म, ये लिख सकते हो आंसर, ओके।
तो ये मैं मिटा देता हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट खींच लीजिएगा, है ना। और फिर नेक्स्ट जो क्वेश्चन आए थे ना आपके 23, 24, ये इनके आंसर आप यहाँ से देख सकते हो। ओके, अब चलते हैं हम सेक्शन डी पे। तो देखो सेक्शन डी आपका केस बेस्ड क्वेश्चन है। देखो सेक्शन डी पेपर में आप देखोगे तो यहाँ पर केस बेस्ड क्वेश्चन है। तो यहाँ पर आप इस पैसेज को तो दोस्तों पढ़ लेना, यहाँ पर आसान ही है पैसेज, ज़्यादा हार्ड नहीं है, ठीक है। तो मैं डायरेक्ट इसके आंसर बता देता हूँ आपको, ठीक है। तो इसमें देखो सबसे पहला आपका लिख रखा है which beaker which will dissolve the salt the fastest और वाई, ठीक है। तो इसमें जो 75 डिग्री सेल्सियस वाला है ना, वो वाला बीकर डिसोल्व करेगा सोल्ट को फास्टेस्ट, बिकॉज क्यों? क्योंकि उसका हाई टेम्परेचर है। क्या है? हाई, ये सॉरी, ये हाई टेम्परेचर है उसका, ठीक है। और उसकी क्या ग्रेटर सोल्यूबिलिटी होती है सोल्ट की जब हाई टेम्परेचर होता है। फिर नेक्स्ट इसका explain how temperature affect solubility. तो इसमें लिख देंगे टेम्परेचर जैसे जैसे इंक्रीज करोगे तो उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, इंक्रीज होगी, जिससे उसका वाटर मोलिक्यूलर मतलब जो है ना, मतलब उसमें इंक्रीज हो जाएगी काइनेटिक एनर्जी उसकी, और उससे क्या होगा, breaking the bond of the solute and increase solubility. Kinetic energy बढ़ जाती है जिससे सोल्यूबिलिटी बढ़ जाती है, बस इतना ध्यान रखो। फिर नेक्स्ट है how would the solubility of salt be affected if the water temperature was reduced to zero degree Celsius, ठीक है। जब भी, भी हमें ना वाटर टेम्परेचर को रिड्यूस करेंगे जीरो डिग्री सेल्सियस पे दोस्तों, तो सोल्यूबिलिटी ऑफ सोल्ट है ना वो क्या होगी, डिक्रीज होगी। क्या होगी, डिक्रीज होगी आपकी, डिक्रीज होगी। और साथ ही साथ क्या होगा, सोल्ट जो डिजोल्व होगा ना स्लोली डिजोल्व होगा। कैसा होगा, स्लोली स्लोली डिजोल्व, डिजोल्व, ठीक है, ये होगा, ठीक है। ये हम मैंने बता दिया आपको केस स्टडी। फिर नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट केस स्टडी ये रही आपकी, during a cyclone experience heavy rainfall, ये पढ़ लेना आप। अब मैं क्वेश्चनों के आंसर बता देता हूँ। तो पहला क्वेश्चन है आपका वोट फैक्टर्स, लिख रखा है यहाँ पर, क्या लिख रखा है, what factors contributed to the damage caused by the cyclone, ठीक है। तो यहाँ पर हैवी रेनफॉल जब भी, भी आती है ना, तो यहाँ पे कंट्रीब्यूट क्या करती है आपकी, यहाँ पे लिख देंगे हैवी रेनफॉल, मैं लिख देता हूँ, ठीक है, हैवी, ठीक है, और यहाँ पे लिख दिया रेनफॉल, ठीक है, स्ट्रॉन्ग विंड, स्ट्रॉन्ग विंड, और यहाँ लिख देंगे rising water level, water levels and flooding, फ्लडिंग, ठीक है, which damage house and infrastructure, इस तरह से बना देंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका, और ये वाला, ये मैं आपको अभी answer key में दिखा दूंगा। वैसे देखो इसका आंसर क्या होगा, how did the weather warnings help reduce the loss of life during the cyclone. तो इसमें आप लिखेंगे timely weather warnings allowed people to evacuate to safer areas, reducing the risk of injury और डेथ। ठीक है, अभी मैं इन, इनका आंसर अभी बता देता हूँ, और ई वाला भी देख लो, साथ साथ दोनों के बता देंगे। तो यहाँ पर आपके क्वेश्चन दे रखे हैं दोस्तों, तो इनके क्वेश्चन के आंसर मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है, देखो डायरेक्ट आपको दिखा देता हूँ। सेक्शन ई, सेक्शन ई के क्वेश्चनों के आंसर दोस्तों, और सेक्शन डी के बच रहे थे आपके, what factor contribute to the damage, तो ठीक है यहाँ पर आप ये लिख देंगे 29 का आंसर ये रहा, 30 का आंसर ये रहा। ठीक है, और सेक्शन ई की बात करें तो सेक्शन ई के आंसर ये देख सकते हो आप, वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हो। ठीक है, 31 का आंसर ये रहा, 32 का आंसर ये रहा। ठीक है, तो इसी के साथ दोस्तों हमारे samplepaper यहीं फिनिश होता है। उम्मीद करता हूं कि इस samplepaper ने आपके एग्जाम प्रिपरेशन को काफ़ी बूस्ट किया होगा। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव सैम्पल पेपर्स की अप टू डेट जानकारी पाने के लिए आज ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलिएगा। तो दोस्तों हम फिर से मिलेंगे, बाय बाय।